लिबनान का हिजबुल्ला गाजा युद्ध के बीच इसराइल को ऐसे ऐसे जटके दे रहा है जिसकी वज़ा से उत्री बॉर्डर पर इसराइली फॉज की कमर तूटती जा रही है पहले तो सेनिकों की जान का नुकसान वहीं दूसरी तरफ नुकसान सेनने उकरनों और हत्यारों का जिनकी कीमत अर्बोट डॉलर में है इसराइली सेना को हिजबुला के साथ अगोशित जंग लड़ना सबसे ज्यादा महगा पड़ रहा है और तो और हिजबुला अब इसराइल के कई सम्वेदन शील सैने ठिकानों की जानकारी तक ले चुका है जिसकी वज़ा से इसराइल के भीतर सैने ठिकानों, हत्यार कार खानों और फैक्ट्रियों जैसे एहम टार्गेट अब हिजबुला के निशाने पर हैं और अब इसी कड़ी में हिजबुला ने 11 अगस्त 2024 को इसराइल पर सिलसिलेवार तरीके से कई बड़े हमले किये हैं इसके बाद करीब 9 बज कर 15 मिनट पर हिजबुला के लड़ाकों ने अल राहे मिलिटरी साइट पर जमा हो रहे इसराइली सैनिकों के उपर हमला कर दिया और इसके बाद बिरकत रिशा मिलिटरी साइट पर हिजबुला ने IDF के जमावडे पर सीधे रॉकेट दागे हिजबुला का कहना है कि उसने इस हमले के ठीक बाद मिताद बैरिक्स पर इसराइली सैनिकों के एक और जमावडे पर अटेक कर दिया और इसके तकरीबन पाँच मिनट बाद ही हिजबुला के लड़ाकों ने अलमलीकिया मिलिटरी साइट पर एक बड़ा ड्रोन अटेक किया है इस हमले में हिजबुला ने IDF के जासुसी उपकर्णों को उड़ाने का दावा किया हिजबुला के मुताबिक उसने कबजे वाले कफार चौबा हिल्स में IDF के अलम सैनने अड़े पर भी कई जासुसी उपकर्णों को ध्वस्त कर दिया है और इसी सैनने अड़े पर शाम गो करीब 4 बज कर 22 मिनट पर कई रॉकेट भी फायर किये गए और इस हमले के बाद हिजबुला ने एक बार फिर से आलमलीकिया सैनने अड़े पर फर्स्ट परसन व्यू ड्रोन फायर कर दिया और शाम होते होते करीब 7 बज कर 20 मिनट पर हिजबुला ने इसराइल लेबनान सीमा पर बसे आलजिर्दा मीटिंग पॉइंट पर एक और हमला किया यहाँ पर भी इसराइली सैनने के खटा हो रहे थे आपको बता दे की न हमलों से पहले इसराइली सैनने हिजबुला को बहुत बड़ा जटका दिया था दरःसल आईडिएफ ने अपने हवाई हमलों में तीन बड़े लड़ाकों को मार गिराय था IDF ने लिबनान के बलिदा कबजे में हिजबुल्ला के लड़ा के मुहमद हानी हैदर को धेर कर दिया था इसके बाद हदाता कस्बे के अली समीर हिजाजी को भी IDF ने मार गिराया था और इसके बाद लिबनान के बेतलिफ कस्बे के हुसेन गद्बान की भी इसराइली सेना ने हत्या कर दी आपको बता दे कि इसराइली सेना ने अलताइबे और मारोब कस्बे और यातेर के बाहरी इलाकों पर बंबारी की थी जिसका एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ है और इस हमले को लेकर लिबनान की न्यू जेजंसी अलमयादीन का कहना है कि इस हमले में पांच इसराइली मूल के लोग घायल हुए है